Hello students, welcome to Toppers Village. आज हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 6 एक्सरसाइज 11.2 का कंस्ट्रक्शन का। तो इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, मैं आपको बता दूं कि आप इस चैनल को SUBSCRIBE कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको हर चीज़ का, हर एक क्वेश्चन का यहाँ पर आपको सॉल्यूशन मिलेगा। इवन ऑप्शनल एक्सरसाइज जो होती है NCERT की मैथमेटिक्स की, उनका भी आपको सॉल्यूशन मिलेगा। ठीक है, तो अभी क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 6, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। <clears throat> इसको देखो क्या लिखा है इसमें। Let a triangle ABC be a right triangle in which AB equal to 6 centimeter and BC equal to 8 centimeter and angle B equal to 90 degree। एक राइट ट्रायंगल बनाना है, ठीक है। BD is the perpendicular from B to B on AC। एक जो राइट 90 डिग्री वाला जो पॉइंट है वहाँ से हाइपोटेन्यूज पर एक परपेंडिकुलर बना दिया हमने। The circle through BCD is drawn, ठीक है, फिर एक सर्कल बना दिया। Construct the tangents from A to this circle। देखो एक रफ डायग्राम बनाओगे तो बहुत बढ़िया रहेगा, नहीं तो ये इस क्वेश्चन में ना कंफ्यूज ही होते रहेंगे कि अब करना क्या है आगे। <clears throat> एक ट्रायंगल है यहाँ पर, क्या ट्रायंगल क्या है, ट्रायंगल ABC की बात की गई है, ट्रायंगल ABC की बात। तो ऐसा ट्रायंगल बनेगा सबसे पहले, ऐसा हम बनाएंगे, ठीक है, अभी पूरा बनाएंगे, लेकिन अभी मैं आपको रफ आइडिया दे रहा हूँ कि कैसे कैसे बनाएंगे। <clears throat> यहाँ पर ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट और ये सी पॉइंट है। यहाँ पर बोल रखा है AB की लेंथ कितनी है यहाँ पर 6 सेंटीमीटर और ये BC की लेंथ है 8 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर बोला है कि BD is perpendicular, B से ना D पर डाल दिया एक AC पर एक परपेंडिकुलर डाल दिया, तो इसको क्या बोल दिया यहाँ पर D बोल दिया। फिर the circle through BCD is drawn, BCD, इस BCD से इस टाइप का एक सर्कल पास होगा, ये हमें बना देंगे अभी। इस टाइप का एक सर्कल पास होगा किससे, BCD से, BCD, बस ये नीचे नीचे होगा। तो अब करना क्या है, construct the tangents from A to the circle। इस ए से ना इस सर्कल पे टेंजेंट्स बनानी है, मतलब इस टाइप से एक टेंजेंट तो ये बनेगी और एक टेंजेंट ये बनेगी। तो ऐसा नहीं कि जैसे अभी मैंने बनाया ऐसे थोड़े टेंजेंट बनाएंगे हम, तो पूरा प्रॉपर तरीके से बनाएंगे। तो अब देखो स्टार्ट कहाँ करना है, कैसे करना है, मैं बताता हूँ। सबसे पहले बनाएंगे BC, ठीक है, उसके बाद में बनाएंगे ये, यहाँ पे 90 डिग्री बना लेंगे, उसके बाद में ये बना देंगे, ये 6 और ये हो गया 8। <coughs> फिर इसको कर देंगे हम ऐसे ज्वाइन कर देंगे। अब मेरी बात सुनो दोस्तों, यहाँ पर देखो ये BC एक ऐसी कोड है BC जिसने इस सर्कल के ऊपर यहाँ पे कितना एंगल बना दिया, 90 डिग्री का एंगल बना दिया, ठीक है। यहाँ पे एंगल डी दिख रहा है ना 90 डिग्री। इसका मतलब ऐसी कौन सी कोड जो 90 डिग्री बनाती है, ऐसी कोड क्या होती है, डायामीटर, ठीक है। तो BC क्या है एक्चुअल में यहाँ पर, डायामीटर। तो हमें क्या करना है, इस BC को डायामीटर मान के सर्कल बनाना पड़ेगा, ठीक है। इस BC को अब डायामीटर मान के सर्कल कैसे बनाएंगे, पहले तो इसका सेंटर ढूंढेंगे डायामीटर का। तो सेंटर कैसे ढूंढेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऐसे बनाकर, ठीक है। ये ऐसा सेंटर मिल जाएगा। अब इस सेंटर, इसको सेंटर मान के और इसको रेडियस मान के, ठीक है, इतनी सी को रेडियस या फिर उसको मान लो एक ही बराबर है, एक ही बात है वो।
ऐसे सर्कल बना देंगे, तो इस टाइप से बन जाएगा अपना रिक्वायर्ड सर्कल। ये सर्कल बनाना इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। उसके बाद तो देखो ये सर्कल बन जाएगा, उसके बाहर ये वाला पॉइंट है, वहाँ से ना इस सर्कल पे टेंजेंट चाहिए। तो जैसे हम क्या करते हैं, जैसे एक सर्कल मिल जाता है, इसका सेंटर ये है, बाहर जो वाला पॉइंट है, फिर इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर लेके ऐसे हम ऐसे सर्कल बनाकर फिर करते हैं। तो यहाँ पर क्या करेंगे, इस बाहर ये ए पॉइंट है, ये बी और ये सी, इसको ज्वाइन कर देंगे ऐसे, हो गया ज्वाइन। अब इस लाइन का क्या ले लेते हैं हम, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऐसे। अब ये जो यहाँ पर जो पॉइंट मिलेगा इसको सेंटर मान के फिर से हम ऐसे एक सर्कल बना देंगे इस टाइप से, समझ रहे हो। तो अब ये नया वाला सर्कल और पुराना वाला सर्कल कहाँ कहाँ, यहाँ एक तो यहाँ मिल रहा है, एक यहाँ मिल रहा है, तो यहाँ से ये टेंजेंट बन गई, यहाँ से ये टेंजेंट बन गई, ये काम करेंगे हम। अब देखो करके देखते हैं, एक्चुअल में करके देखते हैं कैसा होगा ये। <clears throat> अच्छा क्वेश्चन ये, अभी से बता रहा हूँ आपको, वन बाई वन करते हैं। सबसे पहले बनाओ ये बीसी की लेंथ बनाओ सबसे पहले, कितनी है ये 8 सेंटीमीटर, 8 सेंटीमीटर, <clears throat> ये हो गया 8 सेंटीमीटर, ठीक है। ये अपना बी पॉइंट आ गया, ये सी पॉइंट आ गया। अब इसके बाद में क्या करना, देखो भाई यहाँ पर ना 90 डिग्री बनेगा तभी वो 6 हम ऊपर उठाएंगे, तो यहाँ पे 90 डिग्री बनाना पड़ेगा बी पर, राइट ट्रायंगल तो बने। <clears throat> तो 90 डिग्री कैसे बनाएंगे, कंपास रखा, इसको पहले ऐसे पूरा एक आर्क बना दी, उसके बाद में ये बन गया पहला 60 डिग्री और ये बन गया दूसरा इधर 120 डिग्री, ठीक है, एग्जैक्टली वहीं जाके मिला है। अब क्या करना है, 60 और 120 के बीच में तो होता है 90 डिग्री, तो यहाँ पे रखा, फिर से इधर कट लगा दिया, यहाँ पर रखा तो इधर कट लगा दिया, ठीक है। इसको ऐसे ज्वाइन कर दो, ये होगा 90 डिग्री अपना। <clears throat> ऐसे इसको ज्वाइन कर दिया हमने, ये हो गया 90। अब देखो कितना जाना ऊपर की तरफ, कुछ बोला है, ये तो 8 बन गया अपना, इधर कितना है ये देखना पड़ेगा कितना है, ये यहाँ से यहाँ तक की हाइट कितनी है 6, तो 6 सेंटीमीटर ही बने, ज़्यादा ऊपर ना बने, ऊपर बनेगा फिर कट लगाना पड़ेगा हमें। 6 सेंटीमीटर यहाँ से लेके यहाँ तक बनाइए, ठीक है। तो ये हो गया 90 डिग्री। ऊपर वाले पॉइंट को क्या बोल दिया हमने, ए। अब एसी को ज्वाइन कर दो ताकि राइट ट्रायंगल पूरा कंप्लीट हो जाए। एसी को कर दिया हमने ज्वाइन, हो गया कंप्लीट। अब इसके बाद देखो क्या करना है, ये इसके बाद क्या बोला है, अब क्या किया जाए। यहाँ पर मैंने आपको चीज़ बताई थी कि देखो यहाँ पे 90 डिग्री, इसका मतलब इसको डायमीटर मान के सर्कल बनाया होगा, तो अब इसको डायमीटर के लिए अब सर्कल बनाएंगे, लेकिन ये डायमीटर है तो ये बीच वाला पॉइंट क्या होगा, सेंटर होगा। तो सेंटर हमें यहाँ पे कैसे पता करेंगे, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाकर। तो बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना अपना नेक्स्ट टारगेट है। बीसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, बीसी का ये करीबन आधा हो गया, तो आधे से ज़्यादा ओपन कर लिया हमने कंपास को। अब दो मार्क लगा देते हैं इधर, यहाँ से इधर मार्क लगा दिया ये, और इधर मार्क लगा दिया, ठीक है। और इससे लगा देते हैं बी से। अरे यार ये तो एग्जैक्ट मिल ही रहा है, चलो कोई ना। इधर मार्क लगा दिया, इधर मार्क लगा दिया, ये हो गया मार्क और ये हो गया, ठीक है। तो इतना काफ़ी नज़दीक हो गया, इतना होना नहीं चाहिए, तो फिर भी अभी मैं करके बस बता देता हूँ आपको। <clears throat> Approximately आधे से थोड़ा और ही ज़्यादा खोलना होता है। इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, ये हो गया। ये जो बीच वाला पॉइंट मिला इसको हम क्या बोल रहे हैं, एम। अब देखो इसको सेंटर मान के सर्कल बना देते हैं। रेडियस इतनी सी होनी चाहिए, ये वाली रेडियस। तो BM radius ले लो या फिर ये वाली इधर वाली रेडियस ले लो। तो हम BM radius ले लेते हैं, ठीक है। ये तो यहीं पर आ गया। इसको यहाँ से मान के हम BD से परपेंडिकुलर पहले नहीं बनाएंगे, ठीक है। अभी जो यहाँ पे जो पॉइंट मिलेगा ना वो होगा D point. हमने इस चीज़ों को ना उल्टे तरीके से इंटरप्रेट किया है तो वो चीज़ें सब सही हो जाती है। हो गया। यहाँ पर ये जो ऊपर पॉइंट जो मिला है, ये जो ऊपर जो पॉइंट मिला है ये कौन सा पॉइंट है, डी ही पॉइंट है। आप ध्यान से देखोगे ना, देखो ये डायमीटर है, ये डायमीटर डी पॉइंट पे कितना एंगल सबटेंड करेगा, 90 डिग्री। इसको ज्वाइन कर दो, यहाँ पर ये पक्का क्या होगा, यहाँ पर 90 डिग्री होगा, भले ही मेजर कर लो, <clears throat> ठीक है। तो ऐसे हम थोड़ा बहुत मतलब दूसरी चीज़ों से भी ये चीज़ तक पहुँच सकते हैं, ठीक है। अब क्या करना है, ये जो बाहर वाला जो पॉइंट है ए, यहाँ से इस सर्कल पर टेंजेंट्स बनानी है। तो टेंजेंट्स बनाने के लिए पता क्या करते हैं, एक सर्कल है उसके पहले बाहर वाले पॉइंट को इसके सेंटर से ज्वाइन करते हैं। तो बाहर वाला पॉइंट ए है, इसका सेंटर क्या है एम, इसको इससे ज्वाइन करना पड़ेगा हमें, तो ज्वाइन कर देते हैं। <clears throat> अब बाकी सारी चीज़ें ना इतनी डार्क मत करना, लाइट लाइट करना, ठीक है, नहीं तो इसमें ना बहुत सारी चीज़ें फिर कंफ्यूज कर जाओगे। ये लाइट सा मैंने ज्वाइन कर दिया इसको, ठीक है। अब करना क्या है, इस AM का लेना परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। तो AM, ये AM मैंने हमने ऐसा रख लिया। अब इसका लेना पर ये देखो, ये आधे से ज़्यादा खोल लेना, ठीक है, भले ही चलो और ज़्यादा खोल लेते हैं इसको, इस टाइप से खोल लेते हैं, थोड़ा और बड़ा कर लिया, ठीक है, ये हो गया। अब M से AM दिख रहा है आपको, AM, A और M, ठीक है, इस AM का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर चल रहा है। अब यहाँ पे M पे पॉइंट रखा, A से यहाँ कट लगा दिया एक, <coughs> ठीक है, और इस साइड कट लगा दिया एक इसे, और अगला अब ए से यहाँ कट लगा दिया और ऐसे इधर कट लगा दिया। अब इसको ज्वाइन करेंगे, इस कट को और उस कट को ज्वाइन करेंगे। <coughs> तो बड़ा लाइटली ज्वाइन करना इसको भी।
ये हो गया। अब ये जो बी, ये AM है, ये डॉटेड लाइन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है, तो ये वाला जो पॉइंट है ये हो गया अपना। <clears throat> इसको कुछ नाम दे देते हैं, इसको बोल देते हैं MN, तो P नाम देते हैं इसको, चलो P नाम दे दिया इसको। ये बीच वाला पॉइंट क्या हो गया, P। अब करते क्या है, जब भी ऐसे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाते हैं आपको पता है उसके बाद में क्या काम किया जाता है, उस जब जहाँ पर भी वो बीच वाला पॉइंट मिलेगा उसको सेंटर मान के एक सर्कल बना दिया जाता है। तो इसको सेंटर मान के, और रेडियस क्या होती है, जहाँ से हमने परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाए वहाँ से P तक की डिस्टेंस। तो AP ले लो या PM ले लो, दोनों एक ही बात है। <clears throat> ये ले ली, P को सेंटर मानो और इस टाइप से एक लाइट सा सर्कल बना दो फिर से, ये हो गया ऐसे। तो <clears throat> अब इनको ज्वाइन कर देते हैं। एक ये वाला पॉइंट हो गया, इसको बोल दिया Q point, एक यहाँ वाला पॉइंट हो गया, ये वहीं पर एक्चुअली B पर ही आएगा, ये एग्जैक्टली B के ऊपर ही आएगा, ठीक है। तो अब ज्वाइन कर देते हैं, देखो टेंजेंट्स क्या क्या बनेगी। एक तो ये टेंजेंट हो गई, एक तो ये टेंजेंट हो गई AB itself, एक क्या हो जाएगी AQ। ये दोनों टेंजेंट्स अपने आंसर हो गए, ठीक है। अब देखो मैं इधर ना सीक्वेंस लिख देता हूँ ताकि आप ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, तो कैसे कैसे किया हमने स्टेप्स, ठीक है। मैं यहाँ पे छोटे छोटे नाम लिख रहा हूँ ताकि ज़्यादा कंफ्यूजन भी नहीं होगा आपको। हिंट्स लिख रहा हूँ। सबसे पहले पहला काम क्या किया हमने, BC की लेंथ बनाई, कितनी, 8 सेंटीमीटर। फिर दूसरा काम क्या किया हमने, एंगल B बनाया, कितना, 90 डिग्री, ठीक है। ये वाला हमने 90 डिग्री बनाया था। फिर उसके बाद तीसरा काम क्या किया हमने, AB बनाया, कितना, ये वाली लेंथ कितनी थी यहाँ पर, 6 सेंटीमीटर, जैसा क्वेश्चन में बोला था। क्वेश्चन में ये तीन चीज़ें बोली थी, सबसे पहले इन तीनों चीज़ों को यूटिलाइज कर लिया। अब उसके बाद में <clears throat> चौथा स्टेप क्या किया हमने, AC को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। AC को क्या कर दिया हमने, ज्वाइन कर दिया, तो ट्राइंगल कंप्लीट हो गया। यहाँ तक आते आते ट्राइंगल ABC हो गया कंप्लीट, तो ये आप कंप्लीट कर लेना। उसके बाद में देखो क्या किया, पांचवें स्टेप में हमने इस BC का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ढूंढा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते perpendicular bisector of BC, perpendicular bisector of BC। यहाँ से हमें एक पॉइंट मिला, कौन सा, M, तो ये काम हो गया।
अभी सिक्स्थ स्टेप देखो क्या है। सिक्स्थ स्टेप में हमने क्या किया, जैसे ही हमें ये M point मिला, हम M को सेंटर मान के एक सर्कल बना दिया। सिक्स्थ स्टेप में क्या किया हमने, एक सर्कल बनाया जिसका सेंटर कौन था, M था, और उसकी जो रेडियस है, रेडियस चाहो तो BM ले लो या फिर MC ले लो, BM ले लो या फिर MC, ठीक है। और अब उसके बाद में क्या किया, जैसे ये सर्कल बना, ये जो सर्कल जो है इसने इंटरसेक्ट किया किसको, इंटरसेक्ट्स AC eight D। जैसे ही सर्कल ने इस AC को इंटरसेक्ट किया, इस पॉइंट को क्या बोल दिया हमने, D बोल दिया। तो देखो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली BD और AC क्या हो गए, परपेंडिकुलर। तो BD और AC क्या हो गए, परपेंडिकुलर। ये भी क्वेश्चन के अंदर बोला गया था, तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली बन गया, ठीक है। अब उसके बाद अब क्या करना है, देखो सर्कल एकदम रेडी है, अब ऐसे टेंजेंट बनाने हैं। तो सेवन्थ स्टेप में क्या किया हमने, हमने A और M को ज्वाइन कर दिया, ठीक है। A और M को क्या कर दिया, ज्वाइन। फिर A और M को ज्वाइन करने के बाद में इसका क्या लिया गया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर। एट्थ स्टेप में परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ AM, ठीक है। वहां से बीचों बीच हमें कौन सा पॉइंट मिला, P। AM का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर AM को ही कहाँ पर कट किया उसने, P पर कट किया। अब P को सेंटर मान के क्या बना देंगे, सर्कल। नाइन्थ स्टेप में फिर से क्या बना दिया, सर्कल बना दिया, P को सेंटर मान के, और रेडियस क्या माना हमने, रेडियस या तो AP ले लो या फिर PM ले लो, ठीक है। रेडियस क्या ले लिया हमने, AP ले ली। तो इसके बाद में जैसे ये सर्कल बना, उसके बाद में क्या हुआ, इस नए वाले सर्कल ने, ये जो है ये वाले सर्कल ने B और Q पर कट गया, तो अपना जो आंसर आया AB और AQ, यही क्या हो गई, टेंजेंट्स हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने छोटी छोटी हिंट्स में आपको बता दिया। अगर ये डायग्राम में कंफ्यूजन है तो आप इनको रेफर कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप जो भी डाउट बचता है वो आप डाउट बॉक्स में, सॉरी कमेंट बॉक्स में डाल के हम मुझे बता सकते हैं, ठीक है। हम इस पर अलग से एक वीडियो बना देंगे नहीं तो, ठीक है। तो मिलते हैं अब अगले लेक्चर में, अगले वीडियो, अगले क्वेश्चन के साथ, ठीक है। Question number 7। Thank you very much.